Good morning student, class second Hindi first online study में आपका स्वागत है। आज हम पाठ चार वाक्य सेंटेंस इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए, यहाँ एक स्टोरी है। अध्यापिका बोले, बच्चों आओ आज हम एक नया खेल खेलें। देखिए इन शब्दों को कौन ठीक करके बोल सकता है। यहाँ चलो लिखा है, खेले, गुड़िया, आज, खेल का। तो रमा ने इसको सही करके लिखा है, चलो आज गुड़िया का खेल खेलें। फिर अध्यापिका कहती है, शाबाश रमा, तुमने सबसे पहले इन शब्दों को सही ढंग से लिखा है। आज का खेल रमा ने जीता। बच्चों ने तालियां बजाई। बच्चों, जब हम शब्दों को ठीक क्रम में लिखते हैं तभी उनका कुछ अर्थ होता है। यही शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। अगर शब्द इधर उधर लिखे रहेंगे तो उनका कोई अर्थ नहीं होता है। अब यहाँ माँ आई, माँ आम लाई, सबने मिलकर आम खाए। ऊपर लिखे वाक्यों को पढ़कर हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से वाक्य बनता है। वाक्य बिना बातचीत नहीं हो सकती। ये वाक्य ही हमारी भाषा है। जो वाक्य होते हैं वही हमारी भाषा होती है। इसके बाद है, शब्दों को क्रम में लिखें। आओ बनाएं ऐसा मेल, अर्थ वाले वाक्य बने, देखो कितना न्यारा खेल। हमने क्या सीखा है? शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं। वाक्य में शब्दों को सही क्रम से लिखते हैं। शब्दों का सही क्रम से मेल होने का ही वाक्य बनता है। अर्थ वाले वाक्यों के मेल से भाषा बनती है। यहाँ इसका अभ्यास कार्य है। नीचे दिए गए चित्रों को देखकर वाक्य पूरे कीजिए। क है, माँ ने, यहाँ एक कटोरा लिया है, कटोरे में यहाँ फिल करना है, माँ ने कटोरे में दूध निकाला। ख है, दूध का कटोरा दरवाजे पर रखा। इसके बाद है, चुपके चुपके बिल्ली आई, फिर बिल्ली ने सारा दूध पी लिया। यहाँ ये फिल करना है। सेकंड है, नीचे दिए गए चित्र को देखकर पांच वाक्य बनाने हैं आपको। यहाँ एक बर्थडे मनाया जा रहा है बच्चे का जन्मदिन, उसको देख करके पांच वाक्य बनाने हैं। यहाँ आप लिखेंगे, आज महेश का जन्मदिन है, उसके सभी मित्र आए हैं, उसके मित्रों ने उसे उपहार दिए, महेश ने केक काटा, उसके पिता भी वहाँ थे। ये पांच वाक्य बने हैं जन्मदिन पर। इसके बाद शब्दों को सही क्रम से लगाकर वाक्य बनाने हैं। क है, मैं पढ़ता पुस्तक हूँ, या गलत लिखा है, इसको सही करना है। मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, इसको अरेंज करके सही लिखना है। ख है, पापा मेरे आ गए, मेरे पापा आ गए। ग है, मिठाई का लाए डिब्बा वे, इसको सही करेंगे, वे मिठाई का डिब्बा लाए। घ है, माँ प्लेट में डाली ने मिठाई, माँ ने प्लेट में मिठाई डाली। अंग है, खाई सबने मिठाई मिलकर हम, हम सबने मिलकर मिठाई खाई। आज के लिए इतना ही। इससे संबंधित होमवर्क आपको L F S Gida online dot com पर मिल जाएंगे। Thank you.